है आजायो एको रहा। एक कछ स्टाठ करते ना यह हमारा सिसरा कि लास है यह किन ağr यह थर्ड किलास है किसका लाइन सेंड एंगल्स का रेखाएं और कौन का तीसरा किलास है हम क्या पढ़े थे लाज क्लास टाइप सोफ एंगल क्या पढ़ रहे थे अब टाइप सोफ एंगल में तुमने कहां तक पढ़ा था सप्ली मेंटरी एंगल क्या पढ़ा था अच्छा क कॉंप्लिमेंटरी प्लाथ हैं पांच पढ़ाई थे शिक्स अभम कौन सा पढ़ाएंगे शिक्स पढ़ाएंगे शिक्स पढ़ाएं शिक्स पढ़ा दिये चलो तो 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 सब्सक्राइब कभी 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 कुछ आधे आधे खाले करें तो कल वर्ति रहो गया तुम राधा के लिए वर्ति रहो गया कली वर्ति रहेंगे वर्ति अगल वर्ति रहें होदिक अव्यक्ट फोलति रहाएं यह नुद में बता है सब्सक्राइंगन चलो लिए ग्षेट इंगलल रहे सप्ली मेंट्री रहेस तेट गल्स हो गया में ट्री अगल्स यॉवल्द तो श्मप्लीमेंट्री अन्गल्स क्या बोलतिने श्मपुडख व में क्या बोते हैं सम पूरकॉन क्या होता है एसे दो एंगल जिसका सम कितना हो नदी डिगरी उसे बोलते थे क्या कॉप्लीमेंटरी और अब क्या रही सप्ली मेंटरी जिन Πाह्णा क्या हो 175 आगे happy बहुत आगे है पार हम यह नहीं पढ़ाये तुम को में कर जाए जाए गा ना नाइं चलास का मैथ स्ट्रॉंग करने वाला किलास होता है जिनको मैथ कमजोर जिन को मैथ पसंद नहीं है जो मैथ को डिस्लाइट डिस्लाइक मारते है उसको पढ़ना चाहिए प्र 9th class का math strong हो जाएगा फिर वो ऐसे मारेंगे ऐसे मतलब लाइक मारेंगे ठीक क्यों वही देखो चलिखो किसमें चलिखो बताओ समय इफ दा समोफ टू एंगल इफ दा लेखो इल्फ दा समोफ टू एंगल्स इज वन एटीग्री देन्गल्स आर सप्लीमेंटरी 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 अंगल्स समझाई पास अब को सप्लीमेंटरी बतलब क्या होता है दो एंगल्स समझाई हो वन एटीग्री लेखो यदी दो कोनों का माप यदी दो कोनों के मापों का योग्पल्पल्पल्पल्पल्पल्पल्पल्पल्पल्पल्पल्पल्पल्पल्पल्पल्पल्पल्पल्पल्पल्पल्पल्पल्पल् सम्पूरक कौन कहते हैं क्या तो उन्हें सम्पूरक कौन कहते हैं समझ माया कहते हैं कहते हैं कि कि धो ये एंगल का सम्लें में रहे हैं तो उन्ह दोनों एंगल का आ क्या अंपस में थे कि हम पूरब कौनैंड नहीं पूरे ने को कि तो तो उम दोनों भासा में पढ़ार्य हां हां हो गता हरे हैं से यड़़िए हंदी वाले को अंगर्जी युथ वाले बना पाएंगे है ना और अंग्रेजी वाले को हिंदी वाले ने बना पाएंगे देखो यह एंगल सपोस्ट करो एक्स डिगरी है तो यह दोनों कौन किस पर बनेंगे लाइन पे अगर लाइन पे पुरा कौर बनता है तो कितने डिली गा होता है 180 डिली अक्तिक न तो एक्स प्लस वाई कितना है गा एक्स डिली प्लस इसकोल टू रिट है न इसे हम क्या बोलेंगे सप्लीमें अंगल सब्सक्राइब तुमसे कभी अगर कोई पूछे बताओ बता बताओ 65 डिगरी का सप्लीमेंटरी अंगल क्या होगा हां सप्लीमेंटरी एंगल इस वन वन फाइब डिगरी कितना कितना 115 डिगरी कैसे है संपूर कौन कैसे है तो यहां लिख देना 115 डिगरी और कौन सा 55 डिगरी संपूर कौन क्या है संपूर कौन है अब कल जागे हम तुमसे पूछेंगे तो तुमको पता होना चीकल भी अगे बड़े अब हम लोग पढ़ेंगे एंगल बाई सेक्टर क्या पढ़ेंगे एंगल बाई सेक्टर क्या होता है इस सब कुछ बेसिक तुम्हारा बन रहा है साथ हो गए ना आठ पढ़ेंगे आठ लिखो एंगल बाई सेक्टर एंगल बाई सेक्टर समद्वी भाजक कौन क्या बोलते इसको समद्वी भाजक कौन यह क्या होता है अभी समझाते हैं तुमको देखो हमारे पास क्या है इसको न तुम ड्रग डाइग्राम से समझना ठीक है न कहां से समझना डाइग्राम से न देखो अरे गलत कर दिये सीधा है बिलकुल है ठीक है यह हमारे पास एक एंगल है क्या है इसको नाम देते हैं ए ओ और यह भी ठीक है यहां पर एक एंगल है कौन सा ए ओ भी हम जिस एंगल की बात करते हैं वह एंगल के लिए वह नुमबर भीच में होता है ना चाइक हो जया लेगा फर लिकिए ठीड लायन ने क्या करा इसको डिवाइड कर दिया एंगल हो दो पार्ट मे ởana तो उसको नाम दे नाम दे दिया तो ओ एक्स क्या है एंगल वाइस हेक्टर क्या है समझ में आया सबको ठीक है ना तो क्या लिखेंगे रे ओ एक्स इज गॉल्ड एंगल बाइस एक्टर एंगल बाइस हेक्टर यानि किरण ओ एक्स को क्या कहते है कौन संदी भाजप कहते हैं बात समझ मेंने रहे है सबको क्या क्या ते यह संदी बाजप süब्झा करो आगर ये बाईस हेक्टर यह तो तुम दिवागो ध्यान से और और पूछेगा एंगल एक्स ओवी कौन सा सब्सक्राइब एक्स ओवी एक्स ओवी एंगल कितना डिगरी होगा जितना था पहले एंगल एओ बी कितना था जो भी था उसका हाफ हो जाएगा उसका यह अगर मान लो पहले था पूरा कितना साट डिगरी अब यह कितना हो जाएगा उनली यह था हाफ हो गया त्यूंकि ओ एक्स जो है रहे उसने एंगल को बाइस सेट कर दिया ठीक है ना किसकी बात होगी एजसेंट की बात करेंगे ठीक है ना किसकी बात होगी एड़ेसेंट की बात होगी ठीक है ना अब आता है लिनियर पेर ओफ एंगल्स लिनियर पेर्स ओफ एंगल है ना कितने होगे आठ हो गए इसकी छपाये करो अपने बुक खौपिल कर आक क्या बता है मैंने को नों का रही दो ना यूग मा को नों का कि तने ओगए ते उपर दस्मार्या गया कि नहीं आ गया हमको पता कर से नहीं चलता है इसे लिखता है कौनों का यारम को ध्यान लगना पड़ेगा बूल जाते हैं बताओ कौनों का रैखिक योगन और सुरी रैखिक योगन क्या को रहें का रहें कि योगन तो इसका हम लोग अंग्रिजी में क्या लिखेंगे पेयर ओफ लीनियर एंगर क्या अपने पेयर ओफ कि लीनियर एंगर कि यह लीनियर पेयर ओफ एंगल है ना बात एक यह है देख रहे हूं कि चलो सापलत को अब हम पढ़ते हैं दर हमने क्लाइन केचा चाहिए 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 नहीं इस्ट्रेट लाइन नहीं क्या करते हैं ऐसे को लाइन खिर दिया को रहे ना अब दो यहां भी तो एंगल बनेगा यहां भी तो एंगल बनेगा नहीं बनेगा या लिए लीनियर मुझाओ आ होना है क्लाइन फें सीदी तो इस एंगल और इस एंगल तो नों पैर ही तो है यहां बनाव जोड़ा जहां दो होते हैं जैसे दुनों भी पेर बैठीय हैं है ऐसे यह दो एंगल पियर में तो लोग बोलते है ली नियर प्रियर के बोलते हैं तो लिखो इसमें फटाप पट से ठीक है ना तो इसको अम लोग नाम तो नाम देदेते हैं इधर ए बोल देते हैं इधर बी और हम लोग पी बोलते ना इधर हम लोग बोल देते हैं तो एंगल ए ओ पी प्लस एंगल वी ओ पी कितना आएगा तो ऐसे प्लस एंगल हम लोग बोलते क्या है ओ सिट देगा हमारे लाइट चली जाती है तो दिक्कत हो जाती ना कोई बात नहीं अगला पुड़ते कौन सा वर्टिकल अप्वोजिट एंगल कौन सा हां पेर ओफ वह तो गया वह नहीं पेर अपने असा नहीं लिखना है इसमें अब आप टैन आगा है ना तैन का नाम क्या है वर्टिकल अप्वोजिट एंगल लिखो वर्टिकली वर्टिकली अप्वोजिट एंगल अप्वोजिट एंगल वर्टिकली अप्वोजिट का मतलब क्या होता है बताओ पता है किसको एंगल कैसा होता है पता है चला आओ बना के दिखाओ अगल बना के दिखाओ तो बनाओ सिर्षा भी मूख कोन केते हैं इसको क्या पूलते हैं इंदी में सिर्षा भी मूख कौन ठेक है ना लेखो सिर्षा सिर्षा ऐसे लिखते हैं और यह से सिर्षा भी मूख कौन समझ माया का समझेते हैं हम नहीं समझाएंगे समझाएंगे एक लाइन ये गया लेक लाइन दोर एक हाए चली गई आपस में काट रही क्या कर रहें आप उसमें आठ रहीजा जटिक इसको इसको एब 있지만 एक पॉइंट ओ है कौन सा पॉइंट है तो है कि हम इस ऐसा देखा गया है कि यह एंगल जो है इस एंगल के एकवल होता है इस एंगल के और इस एंगल के क्या होता है और इन्हीं को बोलता है वर्टिकली ओपोजिट इंगल ठीक है ना तो हम लोग क्या लिखेंगे इधर अपने संदर-संदर कलमों से की एंगल ए ओ डी एंगल इसकाल टू एंगल बी ओसी बॉस ब्योंसी मतलब बॉस और कौन सा एंगल एकवल होगा आपस में अंगल ए ओसी इसकाल टू एंगल बी ओडी आपस में कैसे हैं इक वैं कैसे हैं आप अच्छे हैं अपयों बिकार ही अ लुछ फॉल फॉल बिकार स्कूटर की साइकल है हमारे स्कूल में आरे बंड का नहीं होता है हमारे स्कूल में एक्जाम होता है संस्कृति का ना बेटा अगला जाडिंग हमारा होगा वो क्या होगा इंटरसेक्टिंग एंड नॉन इंटरसेक्टिंग लाइन इंटरसेक्टिंग लाइन इंटरसेक्टिंग एंड नॉन इंटरसेक्टिंग लाइन इंटरसेक्टिंग लाइन इंटरसेक्टिंग लाइन इंटरसेक्टिंग लाइन यह क्या होता है कि इंटरसेट्टिंग को बोलते हैं प्रती छेदी एवं प्रती छेदी एवं आप प्रती छेदी ऐप हो देखो मालो मैर पास एक लाईन है मैं एक लाइनल के लाएन भाए लाइन 2 है यह आपस में कहा करते इंट्रसेक्ट इस पॉइंट पर यह पॉर्इन यह पॉइंट पर और यह dwria ना चाव को सब लो expect लों हम लोग पोलेंगे intersecting line जा रहा है ना तो इसको आल वन कह हैं कि इस दोनुन भाइड में कोई ऐसा पॉइंट है पर हो कोमन को मद具 वर्फ उभल शुब को मन यह थि में इसमें यह लाइन वर्फ पर भी और लाइन आर्टू पर वी उड्य इसमें ऐसा दोनों दो प्वेंट है जो को मनों मत दो हुब दोनों पर हो नहीं है ना भी नौन इंटर्सेक्टियंग लाइन्स ठीक है बच्छा पाटी जल्दी से कॉपी करो इसको ठीक ना ठीक ना कॉपी करो फटाबर से अब आपन लोग बढ़ेंगे आगे ठीक ना और हम लोग यहां पर ठीवरम पढ़ेंगे सबसे पहला हम नहीं कहा था है कि जो फूब्र मांगता है είναι में मांगते मों फूरा मांगते हैं गुर्व mine क्वार कर दिया किसी का इसे नहीं पगड़ेगी न क्यों नहीं पगड़ेगी पूलिस बोलेगी लाओ रूब दिखाओ तब इत्कों मिलेगा जेल में है ना सजाग लेकिन अगर एविडेंस नहीं तो सबस्क्राइटा है था ये कशने होता कि प्रोव करना पर तो हमार्स थ्यों सब्सक्राइब कहता है लिखू एडिश्वृ थि subscription फ़र्स्ट का कहता है च अपर स्विर हम फिस त्वर्स्ट कहता है एंस ट्म लाइन்स इंटर्षेक्ट अ इंटर्सेट्ट आज़ांस है चैनिस तो लाइंस और कोई एंटर्सेट इंटर्सेक्टिंग at a point then the vertical opposite angle is equal vertically huh intersecting so good media spelling intersect intersecting lines are intersecting at a point then the vertically opposite angle angles are equal it's a proof can add again I can ask all this key in the calendar because the DDo Rekhae Paris for Pritchett Karti a yeah the DDo Rekhae Paris for Paris for परतिछेद करती है तो सिर्षा भी मुख कौन बराबर होते हैं क्या होते हैं यह हमें पुरूफ करना है बराबर होते हैं कैसे बराबर होते हैं मुख करेंगे ठीक ना देखो आजब पूरूफ करने बोट असान यह करना कि एक लायन हमारा यह हो गया इसे बोल देते हैं इसे बी बोल देंगे ना इससे बोल देंगे और इसे यह पर रहोगा जीरो जीरो मतब कि ओधिए अब यह एंगल लिए इंगल है बताओ कैसे के क्या करना परता बच्छा ? पूरूफ करना परता है ठीक करना ऐसा ये अंगल एक्वल टू यह एंगल है कैसे करेंगे प्रूफ आप देखो ध्यान से एंगल जो ए ओ और सी है एंगल ए ओ सी ए प्लस एंगल सी ओ बी कौन सा एंगल इसका सम कितना होगा बताओ इसको बोले एकोशन नमर वं क्यूं होगा बता हो या रिकन भी देना परता है क्या परता है देना क्यूँ एक पल होगा व्लॉइंटि क्यू होगा एंगल सम ओन ऊन लाइन क्या लीनियर एंगल लीनियर that is linear. sum on a line. एक line पे angle का sum कितना होता है, बहुत को ये line नहीं है क्या यहуса इत लाइने लाइन पर ज्तने भी angle उनको calculator लेघ़ ले विए ऐने भी वैइन है एक linear वाल यह line एक ये गया तो तेन एंकल बने एक ये वाला एक ये वाला और एक इन सब कर समके कितना हो हमेशा लाइन पे न हमेशा एंगल किसने का बनता है 180 का बनता है सब ध्यान रखेंगे न बोलो ध्यान रखेंगे ठीक है अच्छा आप देखो साके निकुस लिए आ जाओ देखो एंगल कॉंट से लेंगे ए ओडी ए ओ प्लस एंगल डी ओवी डी ओ यह कितना होगा बता हो 180 रिजन क्या देंगे सेम रिजन ट्योटा रेख है कौन योग गून क्या बोलेंगे रेख है कौन योग गून सब्चित है यह तो मारा सेम रिजन अब गया करना है देखो हुआ यह भी वन इंटी और यह भी वन एटि दोनों क्या है वन एटि है तो अब दो दोनों को अपसमें एकभल कर देंगे बच्चा क्या कर देंगे इकवल कर देंगे अच्छ आच्छ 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 यह होता है है ना दोनों को अपस में एकवल कर दो क्या कर दो इक्वल कर दो है न कि ए ओ सी प्लस बी ओ सी ठीक है फिर ए ओ डी प्लस डी ओ विदुने को लापस में कर दो कि इसमें गरबड कहां चल रहा है अगल प्लस ये अंगल प्लस ये गल अचीए अधियों से इसमें कैसे नहां रहा है आपस में इक्वल कर देंगा तो ये कट जाना चीए ना केंसिल अट हो जाना चीए कि अधिया जुग्रेश करें मेरा जाँ देखो अधियों से लिखा ना कि अधियों से लिख्यां करें अधियों प्लस ये अंगल एंग्ण प्लस बीयोँ से इक्वाल डूमनेटी हो गया अब इसमें देखो अधर देखो इसम लिखेंगे एंगल बी ओसी देखरा को बी ओसी प्लस ये वाला बी ओडी प्लस अंगल बी ओ डी ओडिखो ये वाला एंगल और ये अंगल सम्कीतना आएगा और फ्याइटि नियों गा तो यहां पर भनेटी डिगरी न से लिनियर सम और एंगल है न लेग दिया अब हम दोनों को इक वल कर देंगे है न दोनों को एकवल करेंगे को दूनों पोनेटी हैते इसे आप बोलों का यहां लेको फ्रॉम एक्वेस्टन वन एंड टो एंगल एंगल ए ओ सी पलस एंगल कौनसा सी ओ वी इसको टूंद यह कर देंगे एंगल बी ओसी लिख दो याब सी ओ बी लिख दो सी ओ यह ना स्कूल पलस क्या हो जाएगा एंगल वी ओ बी ओ कि देखो अब यूद्ध आपस में क्या हो गए है कि अधिया ने तरहेंगा मैंस में खत्म हो जाएगा तो एंगल एओ सी इस प्लूट क्यों जाएगा एंगल वियोडी और यूद्ध और कैसे हैं वर्टिकल अपोईट एंगल देखो ध्यान से यह वह सी उपर है विचार वर् कॉपी कर दो आपसे मिलते हैं अगली क्लास्टिक रहा कुछ को संस्की प्रैक्टिस करेंगे एक्टो साइज सिक्स पॉन्ट वांड किया ना थैंक्यू करना करना तुमको भी